नेटफ्लिक्स पर शीर्ष अवधि की रोमांस फिल्में। पिछले कुछ वर्षों में नेटफ्लिक्स पर देखे जाने वाले पीरियड ड्रामा की सूची में नाटकीय रूप से बदलाव आया है। इसी समय चयन अधिक विविध हो गए हैं और विकल्प बढ़ गए हैं। उल्लेख नहीं करने के लिए नेटफ्लिक्स में पूरी दुनिया में उत्कृष्ट अवधि के नाटकों से अधिक मूल सामग्री शामिल है। तो बिना किसी देरी के यहां नेटफ्लिक्स पर शीर्ष नंबर एक, ब्रिजर्टन। ब्रिजर्टन इस सर्दी के लिए एकदम सही बिंज वॉच है। शोंडालैंड हमें रीजेंसी युग के दौरान उच्च समाज लंदन की दुनिया में ले जा रहा है। श्रृंखला निस्संदेह एक बड़ी हिट होगी और यह आश्चर्य की बात नहीं है कि क्यों। ब्रिजर्टन के बारे में प्यार करने के लिए बहुत कुछ है, जैसा कि हम ब्रिजर्टन की भव्य शुरुआत का इंतजार कर रहे हैं। ब्रिजर्टन शक्तिशाली ब्रिडगर्टन परिवार की सबसे बड़ी बेटी डैफने ब्रिजर्टन का अनुसरण करती है, जब वह रीजेंसी लंदन के प्रतिस्पर्धी विवाह बाजार में अपनी शुरुआत करती है। वह अपने माता-पिता की तरह सच्चा प्यार पाने की उम्मीद करती है, लेकिन यह उतना आसान नहीं है जितना दिखता है। जैसा नंबर दो, एनी एनी के साथ। इसलिए नेटफ्लिक्स पर यह विशेष पीरियड ड्रामा प्रिय किताबों के समान ज्यादा नहीं है। फिर भी पात्र अच्छी तरह से तैयार किए गए हैं और उत्पादन की गुणवत्ता उत्कृष्ट है। हालांकि कुछ लोगों को कथानक के उन बिंदुओं के साथ कठिन समय हो सकता है जो उपन्यासों से काफी विचलित होते हैं, फिर भी आप एक अलग इकाई के रूप में इस अवधि के नाटक का आनंद ले सकते हैं। एक अन्य एवोनली टिडबिट पर R H Thompson, Jasper Dale पूर्णता के लिए नंबर तीन, द क्राउन. यह नाटक महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के शासनकाल की राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता और रोमांस और 20वीं शताब्दी के उत्तरार्ध को आकार देने वाली घटनाओं का अनुसरण करता है। जबकि पहला एपिसोड थोड़ा धीमा है, वहीं से सीरीज आगे बढ़ती है। क्राउन में उत्कृष्ट उत्पादन गुणवत्ता, भव्य वेशभूषा, ऐतिहासिक सटीकता के लिए पर्याप्त विवरण, यहाँ तक कि जब राजघरानों के जीवन को बेहद अलंकृत किया जाता है और इसमें शामिल सभी अभिनेताओं और संख्या चार, शापित निमू की आंखों के माध्यम से बताया गया है। एक किशोर नायिका एक रहस्यमय उपहार के साथ जो झील की शक्तिशाली और दुखद महिला बनने के लिए किस्मत में है। अपनी मां की मृत्यु के बाद वह मर्लिन को खोजने और एक प्राचीन तलवार देने की खोज में एक युवा भाड़े के आर्थर में एक अप्रत्याशित साथी पाता है। अपनी यात्रा के दौरान निमू भयानक लाल पलाडिन और उनके साथी राजा उथर के खिलाफ साहस और विद्रोह का प्रतीक बन जाएगा। नंबर पाँच, घोस्ट ब्राइड। यह सीरीज एक बेस्ट सेलिंग उपन्यास पर आधारित है और बहुत मज़ेदार है, जबकि वेशभूषा अवधि सटीक नहीं है। यदि आप अपसामान्य रोमांस और ऐतिहासिक कल्पना का आनंद लेते हैं तो आप इस नए शो की सराहना करेंगे। यांगस्जे चू का सबसे अधिक बिकने वाला पहला उपन्यास नेटफ्लिक्स की द घोस्ट ब्राइड में स्क्रीन पर रूपांतरित किया गया है। हालाँकि यह अपने स्रोत सामग्री से पीछे हट जाता है। यह ताइवानी मलेशियाई उत्पादन अभी भी एक आकर्षक घड़ी है। नहीं, यह किताब के हिसाब से सच नहीं है, लेकिन हाँ, यह पुस्तक के सार को पकड़ लेता है। असाधारण रेंगना और जीवन में अपना रास्ता खोजने की कोशिश कर रही एक युवा महिला। संख्या छः, उच्च समुद्र। यदि आप बहुत सारे रोमांस के साथ ऐतिहासिक रहस्यों के प्रशंसक हैं और आपको ग्रैंड होटल जैसे शो पसंद हैं तो आप हाई सीज को पसंद करेंगे। यह शानदार अभिनय के साथ एक व्यसनी पीरियड रोमांस सीरीज है और इसमें ऐसी कहानियां हैं जो आपको पहले एपिसोड से ही जोड़े रखेंगी। दुर्भाग्य से नेटफ्लिक्स ने तीन सीजन के बाद श्रृंखला रद्द कर दी। नंबर सात, शील्ड के मार्वल एजेंट। मेरा विश्वास करो जब मैं कहता हूं कि समय के साथ श्रृंखला में सुधार होता रहता है। जब मार्वल ने श्रोताओं को मार्वल फिल्मों से मेल खाने से मुक्त कर दिया तो कहानी कहने में सुधार हुआ। अब जबकि अधिकांश श्रृंखलाएं वर्तमान समय में होती हैं, फ्लैशबैक शील्ड के शुरुआती दिनों को दिखाते हैं। नंबर आठ, एमआर धूप। Korean romance war drama Mister Sunshine 2018 में रिलीज हुई थी। हालांकि अब यह नेटफ्लिक्स पर स्ट्रीमिंग कर रही है। कोरियाई नाटक में ली ब्युंग हुन प्रमुख भूमिका में हैं, जो पूर्व सियोल, दक्षिण कोरिया में सेट किए गए पीरियड ड्रामा में एक व्यापक स्टार कैसर के साथ हैनसेंग है। बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में सेट कहानी एक कोरियाई मूल के व्यक्ति के बारे में है जो ली ब्युंग हुन और किम तायरी के चरित्र द्वारा निबंधित एक पश्चिमी सैनिक बन गया है जो सबसे पारंपरिक तरीके से पैदा हुआ और उठाया गया है। नाटक को पटकथा लेखक किम यून सूक ने निर्देशक ली यूंग बोक के साथ मिलकर बनाया था। 2018 के नाटक में कई गाने थे जिन्हों संख्या नौ, रानी की चाल। शतरंज को लेकर कई अच्छी फिल्में बनी हैं, लेकिन फिल्म पर कुछ भी आधुनिक परिप्रेक्ष्य के साथ साथ टेलीविजन पर द क्वींस गैम्बिट से खेल को पकड़ने में सक्षम नहीं था। 2020 नेटफ्लिक्स मिनीसरीज नेटवर्क के लिए एक भगोड़ा स्क्रिप्टेड हिट रहा है क्योंकि इसका प्रीमियर पिछले अक्टूबर 23 को हुआ था। द क्वीन गैम्बिट 1950 और 1960 के दशक में शतरंज के कौतुक बेथ हार्मोन की कहानी बताती है, जिसमें एक अनाथ लड़की के रूप में खेल सीखने से लेकर रास्ते में। Number 10, pride and prejudice.
2005 में केरा नाइटली और मैथ्यू मैकफेडेन अभिनीत जेन ऑस्टेन के सबसे पसंदीदा उपन्यास पर आधारित। सब ठीक और अच्छा है, लेकिन यह एक सच्चाई है जिसे सार्वभौमिक रूप से स्वीकार किया गया है कि यह शानदार छह भाग बीबीसी अनुकूलन हमेशा ऑनस्क्रीन संस्करण होगा। अभी भी उस दृश्य के लिए जाना जाता है जिसमें एक गीला मिस्टर डार्सी एक झील से निकलता है, जो आपको निश्चित रूप से मूल पाठ में नहीं मिलेगा। यह वह श्रृंखला है जिसने कॉलिन फर्थ को एक राष्ट्रीय खजाना बना दिया और हेलेन फील्डिंग की ब्रिजेट जोन्स की डायरी और अंतिम फिल्मों में एक भूमिका के लिए उनका उल्लेख किया। झील में डुबकी लगाते हुए देखने के लिए धन्यवाद। मुझे आशा है कि आपको वीडियो पसंद आएगा। इस तरह के और अधिक अद्भुत वीडियो के लिए उस बटन को।